algo trading क्यों इंपॉर्टेंट है और आगे फ्यूचर में क्यों काम आने वाली है, ये सब कुछ मैं आज एक्सप्लेन करने वाला हूँ one by one and with demo. उसी के साथ में मेरी यहाँ पे जो डेल्टा न्यूट्रल है जो मैं यूज करता हूँ पर्सनली वो भी यहाँ पे डली हुई है, आप उसको भी यूज कर सकते हैं। स्टडी टेम्पलेट जो अगला है यहाँ पे, इसमें आपको सारी स्टडी टेम्पलेट मिलेंगी जो स्ट्रेटजी यहाँ पे क्रिएट करके डली है, ठीक है। धीरे धीरे मैं यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट strategies ऐड कराता जा रहा हूँ जो भी यूजफुल है। पिछली बार मैंने ये एक्सप्लेन करी थी, इसका मॉडिफाइड वर्जन आ गया है, वो मैं आपको ये रहा, मैं इसको एक्सप्लेन करूंगा। ये इससे कहीं बेहतर है प्रॉफिट के मामले में। हेलो एवरीवन, आज मैं आपको ये बताने वाला हूं कि आप बिल्कुल जीरो से अगर एक रिटेलर चाहता है कि वो इंट्राडे में एंड पोजिशनली अगर वो algo trading करना चाहता है तो वो कैसे स्टार्ट कर सकता है, आप अपने फंड के हिसाब से कैसे trading कर सकते हो एंड आप उसके अलावा कैसे अपने माइंड के अंदर जो भी आइडिया है, जो भी आपने पेन पेपर पे लिख रखा है, क्या उसको उतारा जा सकता है algo trading में, एंड algo trading क्यों इंपॉर्टेंट है और आगे फ्यूचर में क्यों काम आने वाली है, ये सब कुछ मैं आज एक्सप्लेन करने वाला हूँ one by one and with demo. Demo के साथ मतलब कि आप चीजें कैसे कर सकते हो पूरा ए टू जेड में। आप सबको पता होगा कि लगभग एक से डेढ़ साल पहले, डेढ़ साल पहले की बात है, इससे पुरानी नहीं है। आप मुझे बहुत टाइम से देख रहे हो, थीटा गेनर्स के चैनल पे मैंने बहुत सारा काम किया option selling related, even buying की भी कुछ, बट मैंने मार्केट रिलेटेड बहुत सारा कंटेंट बनाया है, बहुत सारी चीज़ें आपने देखी हैं, पसंद की हैं, सब कुछ है। पर मैं पिछले लगभग एक साल से बहुत सारी चीज़ें मैंने एल्गो में कन्वर्ट कर दी हैं। अगर आप मुझे टेलीग्राम पे फॉलो करते हो तो आपने वहाँ देखा होगा कि चीज़ें मैं धीरे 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 मैंने बिल्कुल एल्गो पे कन्वर्ट कर दी। ऐसा क्यों हुआ, देखो मैं आपको बताता हूँ। Almost near about seven to eight months पहले मैं डेली की मुझे आदत पड़ गई थी कि मैं इंट्राडे में सुबह लगभग नौ पंद्रह से, वैसे आठ साढ़े आठ बजे उठ के लगभग नौ पंद्रह से लेके तीन तीस तक, even you can say four thirty तक टेबल पे बैठा रहता था। टेबल पे बैठा मतलब स्क्रीन के सामने बैठा रहता था और सिर्फ या तो डेल्टा न्यूट्रल कर रहा हूँ या कुछ, मतलब दिन भर trading चलती थी, दिन भर। उसमें कई सारी चीजें हुई। सबसे पहला जो इशू आया, आप सबने देखा होगा, बीच में मेरा जो हेल्थ था वो ऐसा ये हो गया कि जल्दी जल्दी मैं बीमार पड़ने लगा, थोड़ा सा वेट भी गेन कर लिया मैंने, चेहरे पे दिखने लगता है, ठीक है। एंड उसके साथ साथ रिवेंज trading और ज़्यादा ट्रेड्स डालना। कई बार आपने मुझे अगर देखा हो, जब मैं बड़ा अकाउंट शो करता था, उसमें आपने देखा होगा trading करते वक्त मैं 200, 200, 300, 300, 400 ऑर्डर तक चला जाता था। 400 ऑर्डर आप समझ रहे हो क्या होता है कि बड़ा अमाउंट है तो उसमें आपको दिखता है कि हाँ प्रॉफिट तो है, चलो ये डेढ़ लाख दो लाख का प्रॉफिट आ गया, बट 400 ट्रेड्स का मतलब ये होता है आपने 400 बार डिसीजंस लिए। दिन में 400 बार डिसीजंस लेना मतलब विद रिसर्च भी सही नहीं है। आप दिन में एक से दो, दो से तीन डिसीजन सही ले सकते हो, बट अगर आपको 400 डिसीजन लेने पड़े तो वो टेक्निकली गलत ही है और आप उसमें कहीं ना कहीं आप अपना बड़ा लॉस कभी भी कर सकते हो। और मैनुअल trading में कई बार आपने भी देखा होगा कि रिवेंज करते करते आपको लॉस हो सकता है। अगर आप एक ऑप्शन बायर हो, आपके साथ बहुत बार ऐसा हुआ होगा कि आप जब एक दो लॉट से trading कर रहे हो ना, आपने ठीक प्रॉफिट बनाया होगा और अच्छा प्रॉफिट बनाया होगा, पर अपनी उम्मीद से ज्यादा प्रॉफिट बनाया होगा एक दो लॉट में। उसके बाद आप क्या करते हो कि लॉट साइज को ना एक दो के बाद सीधा दस कर देते हो फिर आपने जो कमाया था ना उससे दस गुना बड़ा लॉस करते हो एंड then आपकी साइकोलॉजी पूरी की पूरी खराब हो जाती है। तो इन सब में क्या है ना, कंट्रोल नहीं है, आपने कंट्रोल नहीं दिखाया कि कैसे यार ट्रेड को मैनेज करना था, मैनेज नहीं कर पाए आप, और रिवेंज trading या ओवर trading की वजह से आपने बड़ा लॉस किया हमेशा। तो उस वजह से थोड़ा सा मेरा झुकाव एल्गो की तरफ आया, बट मैं तब तक एग्री नहीं हुआ उस चीज़ को यूज करने के लिए जब तक मुझे ये नहीं लगा कि यार इसमें हर चीज़ बनाई जा सकती है कि नहीं। अभी भी मैं बोलूंगा कि हर चीज़ नहीं बनाई जा सकती, बट कुछ simple strategy, simple rules, even अगर आप चाहो तो प्राइस एक्शन और इंडिकेटर बेस्ड को मिक्स करके भी चीज़ें बना सकते हो और चीज़ें रूल वाइज चलेंगी। आपको मैं हमेशा एक चीज़ बोलता हूँ कि स्ट्रेटजी ना कैलेंडर स्प्रेड बेकार है, ना आयरन कॉन्डोर बेकार है, ना आयरन फ्लाई बेकार है, ना स्ट्रेडल, ना स्ट्रैंगल, कुछ भी, पर वो रूल वाइज एक लॉन्गर टर्म में चले तभी वो आपके लिए सक्सेसफुल है, ठीक है। तो अभी इस चीज़ को टैकल करने के लिए मैंने ये सोचा कि क्या हम इस चीज़ का कोई मेन स्ट्रीम बड़ा सोल्यूशन निकाल सकते हैं जिससे मुझे भी फायदा हो और पब्लिक भी आगे चल के, क्योंकि फ्यूचर में algo trading को बहुत बढ़ावा मिलेगा। आप यूएस में जाके देख सकते हो चीज़ें algo trading में शिफ्ट हो चुकी है, अपने इंडिया में बहुत टाइम से चल रही है, बट इंस्टीट्यूशनली वो यूज ज़्यादा होती थी, हम यूज नहीं कर पाते थे। बट रिसेंट के एक डेढ़ सालों में हमें देखने को मिला कि algo trading का एक हाइप सा आया है, बट ये हाइप अभी शुरू भी नहीं हुआ। तो उस चीज में आप जल्दी अर्ली चेक इन कैसे कर सकते हो उस चीज के अंदर, वो चीज आप देख सकते हो। इसी के बिहाफ में मैंने क्या किया, एक सॉफ्टवेयर बिल्ड करने का ट्राई किया मैंने। ये AlgoRooms करके एक सॉफ्टवेयर है जो मैंने बिल्ड किया, ठीक है। ये बिल्ड भी इसलिए किया कि इसमें हम डिफरेंट चीजें लाने का ट्राई करें और थोड़ा सा एडवांस लेवल पे जाने का ट्राई करें। इसमें अभी भी धीरे धीरे मैं फीचर्स ऐड करने का ट्राई कर रहा हूँ, बट अभी तक जितना भी बन गया है उसको आप कैसे यूज कर सकते हो और वो आपके लिए कैसे फायदेमंद है, वो सारी चीजें मैं यहाँ पे एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो सीधे आपको आ, फालतू में परेशान ना करते हुए आपको देखो क्या करना है, आपको सिंपली AlgoRooms सर्च करना है, ठीक है। आप AlgoRooms को गूगल पे सर्च करो, आपको यहाँ पे डायरेक्टली मिल जाएगा algorooms डॉट कॉम। आप जैसे इसमें ओपन करके जाओगे आपको एक ऐसी वेबसाइट मिलेगी, यहाँ पे सिर्फ जनरल जानकारी है, आपको सिर्फ यहाँ गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है। आप जैसे गेट स्टार्टेड पे क्लिक करोगे आप अपने अकाउंट पे आ जाओगे, ठीक है। अब मैं जैसे इसको लॉग आउट कर देता हूँ, लॉग आउट करने के बाद ये कैसा दिखेगा, लॉग आउट करने के बाद ये ऐसा दिखेगा जब आप गेट स्टार्टेड पे क्लिक करोगे। यहाँ पे आपके पास तीन ऑप्शन है, या तो आप साइन अप कर सकते हो, email ID, OTP, phone number, आप जो डालना चाहो यहाँ पे डाल सकते हो। अदरवाइज आप क्या कर सकते हो कि यहाँ पे गूगल से साइन इन कर सकते हो, ठीक है। मैंने अपनी आईडी यहाँ पे डायरेक्टली बना रखी है ऑलरेडी, तो मैं यहाँ पे डायरेक्टली साइन इन कर रहा हूँ। और ये एक डेमो अकाउंट है जस्ट फॉर द अंडरस्टैंडिंग कि ये कैसे काम करता है कैसे काम नहीं करता। देखो आप इस जगह के डैशबोर्ड पे आ जाओगे, बिल्कुल ऐसा दिखेगा ये। यहाँ पे देखो क्या क्या चीजें आपको दिखेंगी। यहाँ पे ऐड न्यू ब्रोकर आ रहा है, यहाँ पे बटन आ रही है ऐड ब्रोकर की, यहाँ पे डिप्लॉय strategies दिखती हैं, यहाँ पे आपको क्रिएट स्ट्रेटजी की बटन आ रही है। क्यों है ऐसा? क्योंकि आपके पास अभी कुछ भी नहीं है, आपने अभी यहाँ पे कुछ भी डिप्लॉय नहीं किया है, कुछ भी क्रिएट नहीं किया, आपने ना कोई ऐड ब्रोकर कर रखा है। यहाँ पे आने के जस्ट बाद जो सबसे पहले आप देखोगे कि एक ये डैशबोर्ड है, डैशबोर्ड के अंदर कई सारी चीजें आपको देखने को मिलती है। मैं one by one by one explain करता हूँ।
सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है ये ब्लू एरिया। ब्लू एरिया में ब्रोकर ऐड करने के बाद क्या होगा, देखो मैं आपको बताऊं, ब्रोकर आप जैसे ही ऐड करोगे, देखो ये एक स्क्रीन खुलेगी, जैसे ही आप ब्रोकर पे क्लिक करोगे यहाँ पर ऐड ब्रोकर किया, ऐड ब्रोकर में यहाँ पे अभी आपके पास ये छह ऑप्शंस हैं। छह ऑप्शंस में जस्ट फॉर एग्जांपल मैं ऐसे बोलता हूँ आपको कि एलिस ब्लू ऐड करना है आपको, और मैंने एलिस ब्लू की अपनी यहाँ पे एक आईडी डाल दी और मैंने यहाँ पे सबमिट बताया। मैं आपको सिंपली बता रहा हूँ, एलिस ब्लू हो गया, एंजल हो गया, आईएफएल हो गया, इनके लिए आपको सिर्फ क्लाइंट आईडी की जरूरत है इस प्लेटफॉर्म में कनेक्ट करने के लिए, कोई एपीआई एड्रेस वगैरह की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने एलिस ब्लू की आईडी डाली और मैंने यहाँ पे सबमिट बटन दबाया। आपके ब्रोकर्स में देखो एक ब्रोकर ऐड हो गया है। यहाँ पे चार ऑप्शन आ रहे हैं, strategy, performance, terminal and trade engine and Alice Blue, ठीक है, आपकी आईडी के साथ। यहाँ पे स्ट्रेटजी परफॉर्मेंस का मतलब ये है कि आज इसने क्या परफॉर्म किया होता वो यहाँ पे दिखता है, वो भी आपको दिखाऊंगा जब आप ये सब डिप्लॉय कर दोगे तो ये कैसा दिखेगा। ये ब्रोकर आ गया यहाँ पे। अब आप वापस से डैशबोर्ड में जाओगे, अब यहाँ पे देखो क्या है, यहाँ पे आपका ब्रोकर दिख रहा है, नाम है, trading इंजन ऑन ऑफ की बटन है, स्ट्रेटजी परफॉर्मेंस है, यहाँ पे टोटल पीएनएल है। टोटल पीएनएल का मतलब ये है कि सेम ब्रोकर पे आप कई सारी स्ट्रेटजी भी डिप्लॉय कर सकते हो। तो चलो अभी मैं एक चीज और बताता हूँ आपको। दूसरा जो यहाँ पे चीज देखने को मिलती है ब्लू के नीचे, ब्लू के नीचे आपको देखने को मिलता है स्ट्रेटजी टेम्पलेट्स। यहाँ पे कुछ स्ट्रेटजीज हैं ऐसी हैं जो मैंने इसलिए क्रिएट करी जहाँ पे आपकी साइकोलॉजी अच्छी बन सके। ऑप्शन बाइंग के सेटअप भी हैं इसमें और सेलिंग के सेटअप भी हैं, बट मैंने वही सेटअप्स क्रिएट करे हैं जो थोड़े से फिजिबल है, डुएबल है, ज़्यादा कॉम्प्लेक्स चीज़ें यहाँ पे बनाने का नहीं ट्राई करी हैं। और उसी के साथ में मेरी यहाँ पे जो डेल्टा न्यूट्रल है जो मैं यूज करता हूँ पर्सनली वो भी यहाँ पे डली हुई है, आप उसको भी यूज कर सकते हो, ठीक है। अब मैं डेल्टा न्यूट्रल का ही ऑप्शन ले लेता हूँ। आपको क्या करना है, इसको ऐड टू माई स्ट्रेटजी किया जब आपने, जैसे ही करोगे तो ऐड ऐड स्ट्रेटजी करोगे तो माई स्ट्रेटजी पार्ट में यहाँ से चला जाता है। अब देखो डैशबोर्ड में माई स्ट्रेटजी कहाँ है, डैशबोर्ड ये रहा, यहाँ तक रहा, आपको यहाँ पे कुछ भी चेंजेस नहीं करने, यहाँ पे आपको सिर्फ स्ट्रेटजी टेम्पलेट्स दिखती हैं। आप जब यहाँ पे ब्रोकर कनेक्ट करने के बाद आपने अपना ब्रोकर कनेक्ट कर दिया, अगले टैब में अगर आप जाते हो तो यहाँ पे दिखता है स्ट्रेटजीज, यहाँ पे पांच ऑप्शंस हैं, create strategy, my strategy, deployed strategy, strategy template, मतलब वो जो कंबाइंड है सारे के सारे वो स्ट्रेटजी टेम्पलेट यहाँ पे देखने को मिलते हैं। माई पोर्टफोलियो, ये एक्चुअली पोर्टफोलियो बैक टेस्टिंग है, वो भी मैं करके दिखाऊंगा आपको। तो जो आपने अभी कॉपी करी है ना वो आपकी माई स्ट्रेटजी में यहाँ पे आ गई है। देखो इस जगह पे डेल्टा न्यूट्रल फाइनल इस जगह पे आपको देखने को मिल रही है। आप यहाँ से सारी चीजें कर सकते हो। अब मैं पहले यहाँ पे आपको दिखाता हूँ क्रिएट स्ट्रेटजी क्या करता है। क्रिएट स्ट्रेटजी में आप यहाँ पे किसी भी टाइप की टाइम बेस्ड स्ट्रेटजी बना सकते हो, कितने भी लेग्स की, मल्टी लेग्स में, जिसके अंदर आपको जो भी आपके रूल्स हो। जैसे मैं कई सारी स्ट्रेटजीज बताता रहता हूँ, बट यहाँ पे देखो सिर्फ बिल्कुल सिंपल बनाया मैंने। आपको इंस्ट्रूमेंट ऐड करना है इस जगह से। इंस्ट्रूमेंट ऐड करने के बाद जैसे मैंने निफ्टी ऐड किया, उसके बाद आपको ऑर्डर टाइप डालना है। ऑर्डर टाइप MIS इंट्राडे में अगर आप बना रहे हो, स्टार्ट टाइम, एंड टाइम और डे किस दिन रन करना है। यहाँ पे रेडीमेड strategies भी है। रेडीमेड आप जानते हो जो भी बेसिक बेरिश बुलिश जो अपने स्प्रेड्स होते हैं या फिर न्यूट्रल में आयरन फ्लाई वगैरह, वो अगर आप डालोगे तो यहाँ पे क्रिएट करके आ जाते हैं अपने आप लेग्स। अगर आपको ये नहीं चाहिए और आपको नॉर्मली लेग्स क्रिएट करना है तो ये देखो यहाँ पे लेग्स आ गए। आपको कॉल बेचना है, कॉल बेच लिया आपने। सेल बाई करना है तो बाई हो गया। क्वांटिटी यहाँ डाल सकते हो, वीकली लेनी है, एक्सपायरी मंथली लेनी है, एट द मनी पॉइंट्स कितने क्या लेने हैं इन द मनी में, आपको सीपी के बराबर का लेना है, अस्सी रुपए का बेचना है, आपको अस्सी रुपए या उसके ऊपर का बेचना है, अस्सी रुपए या उसके नीचे का बेचना है, रेंज कि किस से किस रेंज के बीच वाला प्रीमियम बेचना है, सारी चीजें यहाँ पे आप कर सकते हो। कुछ भी यहाँ पे मैंने इसको इतना सिंपल बनाने का ट्राई किया, इसके ऊपर आप समझ नहीं सकते, तीन महीने काम चला है तब जाके इतना सिंपल क्रिएट हुआ, जिससे किसी भी बंदे को कोई प्रॉब्लम ना आए। क्योंकि मैंने देखा कि स्ट्रेटजी क्रिएशन बहुत टफ है, डिफरेंट डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स मैंने यूज किए, बट स्ट्रेटजी टेम्पलेट या स्ट्रेटजी क्रिएशन बहुत जगहों पे टफ है, और एक जो बंदा है जो बिल्कुल न्यू है मार्केट में कुछ, उसको ये बनाना बहुत टफ पड़ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे SL percentage, take profit percentage सारा कुछ है। ये एक सिंपल लेग है, बट इसी के लिए मैंने डाले यहाँ पे एडवांस फीचर्स। एडवांस फीचर्स मतलब सारे के सारे, move SL to cost, exit all करना है या सिंगल रखना है, प्री पंच एसएल, आपके ब्रोकर में एसएल शिफ्ट हो जाएगा सारा का सारा, वेट एंड ट्रेड, मतलब वेट एंड ट्रेड का मतलब ये हो गया कि देखो वेट एंड ट्रेड क्लिक करोगे आपको तो यहाँ पे पाँच छह ऑप्शंस आएंगे। इतने परसेंट अगर ये वाला जो कॉल ऑप्शन है ये वाला ये गिर जाए तो आपको सेल करना है, इतने परसेंट बढ़ जाए तो सेल करना है, इतने पॉइंट्स बढ़ जाए तो बाई और सेल करना है, इतने पॉइंट्स घट जाए तो बाई और सेल करना है। एवरीथिंग यहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। नीचे रिस्क मैनेजमेंट का पार्ट है। ओवरऑल इस स्ट्रेटजी में इतना लॉस हो जाए, मतलब दस हजार लॉस हो जाए तो ये स्ट्रेटजी आज कट जानी चाहिए। जैसे मेरा डेल्टा न्यूट्रल चालीस हजार में कट जाता है, सिंपल। तो यहाँ पे क्रिएट स्ट्रेटजी में सारी चीजें रखी गई हैं। प्रॉफिट ट्रेलिंग भी है, lock and fix profit, trail profit, मुझे पाँच हजार का प्रॉफिट दिख गया तो उसके बाद कम से कम दो हजार बुक कर सके। लॉक एंड ट्रेल सिंपल आप चारों चीजें डाल सकते हो, मतलब लॉक फिक्स प्रॉफिट और ट्रेल प्रॉफिट का मिक्स है लॉक एंड ट्रेल। तो आप कैसे ट्रेल कर सकते हो कैंडल बाय कैंडल, ये सारी चीजें इस क्रिएट स्ट्रेटजी के अंदर बन सकती हैं टाइम बेस्ड में। सिमिलरली इंडिकेटर बेस्ड में भी आपको कुछ नहीं करना, यहाँ पे इंडिकेटर लगा सकते हो आप अपना कोई भी। इंडिकेटर्स भी देखो कितने हैं, ये देखो moving average, VWAP, MACD, RSI, super trend, MACD signal candle, काफी सारे जो मतलब यूजफुल है, जो यूजफुल कम यूज करते हैं वो भी यहाँ पे डले हुए ऑलमोस्ट थर्टी इंडिकेटर्स हैं जो आप यहाँ पे यूज कर सकते हो और अपनी डिफरेंट डिफरेंट strategies बना सकते हो। यहाँ पे ये strategies कैसे बनेंगी, क्या बनेगी, मैं वीडियोस बनाता रहता हूँ और उन वीडियोज में एक्सप्लेन करूंगा कि कैसे बनेंगी, क्योंकि वरना वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। एंड बाकी सारा सिमिलर है। यहाँ पे अगला आने वाला है प्राइस एक्शन बेस्ड, ठीक है, वो प्राइस एक्शन बेस्ड यहाँ पे अगला फीचर आने वाला है, वो भी strategies आप धीरे धीरे क्रिएट कर पाओगे, ठीक है। अब इसके बाद क्रिएट स्ट्रेटजी के बाद अगर हम माई स्ट्रेटजी में गए, यहाँ पे क्या दिखेगा, यहाँ पे देखो क्या क्या दिखेगा। यहाँ पे अगर आपने स्ट्रेटजी टेम्पलेट से कुछ यहाँ से कॉपी किया है, जैसे हमने डेल्टा न्यूट्रल कॉपी किया था, वो वो यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी, और जो भी strategies आपने क्रिएट करी हैं वो देखने को मिलेंगी, सारी इस माई स्ट्रेटजी पार्ट में आपको देखने को मिलेंगी। यहाँ पे आपको बैक टेस्ट देखने को मिलता है, जो रिसेंट में आपने किया होता है वो यहाँ पे आपको दिख जाता है। देखो इसका बैक टेस्ट अभी हमने खुद से नहीं किया इसलिए यहाँ पे नहीं दिख रहा है।
बाकी सारा माई स्ट्रेटजी का सारा पार्ट आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। अगला जो है वो है डिप्लॉयड स्ट्रेटजी। डिप्लॉयड स्ट्रेटजी में देखो अभी आप तक आपने कोई स्ट्रेटजी डिप्लॉय नहीं की है, इस वजह से यहाँ पे दिख रहा है। पर माई स्ट्रेटजी में जाके मैं ये चाहता हूँ कि ये मैंने डिप्लॉय कर देता हूँ। डेल्टा न्यूट्रल को मैंने डिप्लॉय कर दिया किसमें, जो मेरा ब्रोकर एडिट है। अब ब्रोकर ऐड किया मैंने, बाकी कुछ भी चेंज नहीं किया और मैंने ये पेपर पर डिप्लॉय कर दिया जस्ट फॉर आपको, क्योंकि मैं डेमो में इसको बता रहा हूँ। अब देखो इसमें लिख क्या रहा है, are you want to subscribe. इसमें क्या है, कोई प्लान रनिंग नहीं है, इसलिए ये इसको डिप्लॉय नहीं करने दे रहा है। मैं इसको सब्सक्राइब कर देता हूँ, ये लो मैंने एल एस सब्सक्राइब कर दिया और कोई भी ले लेता हूँ मैं, ठीक है। मैं अभी एक्सप्लेन करूँगा ये प्राइसिंग प्लान्स कैसे हैं, तो आपको वैसे समझ आ जाएगा। कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपका सब्सक्रिप्शन एक्टिव हो गया है, ठीक है। अब वापस चलते हैं माई स्ट्रेटजी में, अब हम इसको डिप्लॉय करते हैं, paper, I accept and deploy. यहाँ पे आपके डिप्लॉयड स्ट्रेटजी में क्या क्या आता है, देखो आपको सामने से दिख रहा है, यहाँ पे आपका ब्रोकर है, इस ब्रोकर में एक रनिंग स्ट्रेटजी है, डिप्लॉयड है एक स्ट्रेटजी, यहाँ पे स्टार्ट स्टॉप का बटन है, ये वैसे तो ट्रेड इंजन का मैं आपको समझाता हूँ। दूसरा यहाँ पे लिखा हुआ है ये पेपर में रनिंग है एंड ये स्क्वायर ऑफ करना है बटन, यहीं से स्क्वायर ऑफ हो जाएगा और ये यहाँ पे पीएनएल, ये डेली यहाँ पे अपडेट होगा जब ये सुबह देखने को मिलेगा। और ये एरो डाउन करोगे तो यहाँ पे आपको सारी पोजीशंस देखने को मिलेंगी, क्या पोजीशंस चल रही हैं, ठीक है। स्ट्रेटजी टेम्पलेट जो अगला है यहाँ पे, इसमें आपको सारी स्ट्रेटजी टेम्पलेट मिलेंगी जो स्ट्रेटजी यहाँ पे क्रिएट करके डली है, ठीक है। धीरे धीरे मैं यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट strategies ऐड कराता जा रहा हूँ, जो भी यूजफुल है आप यूज कर सकते हो, कम कैपिटल से बड़े कैपिटल से, डिफरेंट डिफरेंट मैं आपको एक्सप्लेन करता रहता हूँ। पिछली बार मैंने ये एक्सप्लेन करी थी, इसका मॉडिफाइड वर्जन आ गया है, वो मैं आपको ये रहा, मैं इसको एक्सप्लेन करूंगा। ये इससे कहीं बेहतर है प्रॉफिट के मामले में, ठीक है। यहाँ पे प्रॉफिट आप देखोगे सिक्सटी फाइव थाउजेंड था, यहाँ पे लगभग वन लाख है। तो ये बहुत मैटर करता है कि अगर एक लॉट में आपका प्रॉफिट तीस से चालीस हज़ार रुपये, पचास हज़ार रुपये बढ़ रहा है तो फिर कुछ तो बात है। तो मैंने यहाँ पे इसको एक्सप्लेन करने का ट्राई करूंगा तो आपको अगले वीडियो में समझ आएगा। ये माई पोर्टफोलियो, माई पोर्टफोलियो में सिंपली आप क्या कर सकते हो, डिफरेंट डिफरेंट strategies का जनरेट पोर्टफोलियो, मतलब पोर्टफोलियो बैक टेस्टिंग कर सकते हो। जैसे यहाँ पे मैं गया माई strategies में और मेरे पास ना ये कौन कौन सी कर लेता हूँ, जैसे वन परसेंट स्ट्रैंगल है और बैंक निफ्टी साइडवेज है, मैं दोनों को रन कर देता हूँ। पोर्टफोलियो में गया, वन परसेंट स्ट्रैंगल और साइडवेज, मैंने जनरेट किया इसका पोर्टफोलियो। अब ये दोनों का कंबाइंड डेटा मुझे दिखाएगा कि दोनों में क्या होता अगर मैं इसको चला। देखो इसने कंबाइंड डेटा दिखाया कि ये रहा पीएनएल, ये रहा इसका मैक्स ड्रॉडाउन, ये रहा इसका रनिंग में ग्राफ। ग्राफ को आप जूम इन जूम आउट कर सकते हो डेट वाइज। यहाँ पे आपको ये ओवरऑल दिखा देता है कि कितने trading डेज थे, विन परसेंटेज कितना था इसका, अगर ये ट्रेड्स चलती रहती तो विन डेज कितने थे, sixty seven percent of the time अगर ये दोनों एक साथ आप चलाते तो ये आप विनिंग में रहते। इन दोनों का मिला के मैक्स लॉस 2.30 है और मैक्स प्रॉफिट 3.1 है, काफ़ी अच्छा। मैक्स ड्रॉडाउन भी तेरह हज़ार रुपये के आसपास है, मतलब तेरह परसेंट के आसपास, काफ़ी अच्छा है ये। लॉस एंड प्रॉफिट देखोगे 427 मतलब बैंक निफ्टी के हिसाब से, और फोर सेवन फोर्टी थ्री मतलब one is to three two या four, one is to four One is to one point four के आसपास का इसका रिस्क रिवॉर्ड है एवरेजन पर डे के हिसाब से। तो ये आपको इसने क्या किया है, कंबाइंड में पोर्टफोलियो दिखाया। अब क्या ये आप एक स्ट्रेटजी या दो स्ट्रेटजी के लिए कर सकते हो? आप इसको एक्चुअली में चार पाँच इवन दस स्ट्रेटजी तक भी कर सकते हो और कंबाइन करके देख सकते हो ये एक्चुअली। और इसमें देखो ये वन परसेंट स्ट्रैंगल एक टाइम बेस्ड स्ट्रेटजी है और sideways bank Nifty indicator based strategy. मतलब मैं आपको सिर्फ इतना बोलना चाह रहा हूँ कि आप टाइम बेस्ड को, इंडिकेटर बेस्ड को और प्राइस एक्शन बेस्ड को, जो आगे अगला फीचर आने वाला है, इन तीनों का मिक्स पोर्टफोलियो बैक टेस्टिंग में निकाल सकते हो, जो कि बहुत टफ होता है और लोग उसको मतलब आपको कहीं ऐसे मिलेगा नहीं प्लेटफॉर्म्स में कि आप ये जनरली देखने को मिले। तो ये चीजें आप यहाँ पे तीनों कर सकते हो। एंड मैं आपको वापस से आता हूँ, ये मैंने पांचों चीजें आपको समझा दी। अब अगले पे चलते हैं बैक टेस्ट। अब ये ओनली बैक टेस्ट बटन है, इसका मतलब यहाँ पे आप वन बाई वन स्ट्रेटजी ही बैक टेस्ट कर सकते हो। जैसे आपको मैं वन परसेंट स्ट्रैंगल किया, अब इसमें आप ऐड नहीं कर सकते। तो अगर बैक टेस्ट करना है आपको सिंगल स्ट्रेटजी तो आप वन बाई वन करो। अगर आपको पोर्टफोलियो बैक टेस्टिंग करनी है तो आप स्ट्रेटजीज में जाके माई पोर्टफोलियो में जाओगे और यहाँ से कर सकते हो। अब देखो हम अगले पॉइंट पे चलते हैं। अगले पॉइंट में ये बैक टेस्ट आता है। ये बैक टेस्ट बटन यहाँ पे अलग से क्यों है? सिंपली आप समझो कि यहाँ पे अगर आपको single single strategy back test करनी है तो आपको सिर्फ स्ट्रेटजी चुननी है, उसके बाद यहाँ पे डेट एंड टाइम डालना है आपको और बैक टेस्ट दबा देना है। यहाँ पर सिंगल स्ट्रेटजी का बैक टेस्ट आएगा और ये थोड़ा डिटेल्ड वर्जन में रहता है। अगला जो पॉइंट है वो यहाँ रिपोर्ट्स है। रिपोर्ट्स बेसिकली क्या है, ये देखो यहाँ, यहाँ पे अभी कोई रिपोर्ट्स नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पे कोई भी स्ट्रेटजीज यहाँ पे चलती नहीं है, ठीक है। पर यहाँ पे रिपोर्ट्स कैसे आती हैं, स्ट्रेटजी वाइज। तो अभी मैं क्या करता हूँ, मैंने आपको यहाँ पे पांचों चीजें समझा दी, सब कुछ यहाँ पे दिखा दिया कैसे क्या है। अब देखो आखिरी के जो पॉइंट्स बचते हैं, यहाँ पे देखो डेली का दिखता रहता है निफ्टी बैंक निफ्टी फिन निफ्टी में क्या चेंजेस है वो भी यहाँ पे लाइव में दिखता है। अब डिप्लॉय करने के बाद आपको डिप्लॉयड स्ट्रेटजी अपनी यहाँ राइट हैंड साइड पे भी दिखती है। व्यू ऑल दबाओगे तो आप माई स्ट्रेटजी जो अपना स्ट्रेटजीज का डिप्लॉयड स्ट्रेटजी पार्ट है वहां पे पहुंच जाओगे, वहां पे ओवरऑल सारी स्ट्रेटजी दिखेंगी। और ये आपका शॉर्टकट एरिया है, यहाँ पे आपको देखो ट्रिपल लाइंस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको पोजीशंस दिखती हैं और सारा कुछ आपको यहाँ से एक्सेस हो जाता है, आपको अंदर जाने की नीड नहीं है, ठीक है। दूसरा, यहीं से आप चेंज कर सकते हो, स्क्वायर ऑफ करना है, डिलीट करना है, रिमूव डिप्लॉयमेंट करना है, सब कुछ यहीं से हो सकता है। अब बचा आखिरी पॉइंट, यहाँ पे देखो आपका प्रोफाइल सेक्शन है, सब्सक्रिप्शन सेक्शन है, चेंज पासवर्ड और लॉग आउट है। ये इसके अंदर हम ज्यादा नहीं घुसते, ये नॉर्मल चीजें हर सॉफ्टवेयर में होती हैं। देन यहाँ पे नोटिफिकेशन है, ये नोटिफिकेशन यहाँ पे इसलिए कि कभी कोई ब्रोकर का एपीआई में कुछ प्रॉब्लम चल रहा है, कुछ भी चल रहा है, तो इस नोटिफिकेशन के थ्रू आपके पास ब्रॉडकास्ट मैसेज आ जाता है कि यार ये प्रॉब्लम चल रही है, ऐसा है, ऐसा है और ये चीजें ऐसे ऐसे सॉल्व कर रहे हैं या हो रही हैं, ठीक है। सारे नोटिफिकेशन आपको यहाँ से मिलेंगे। यहाँ पे आपको आपके बैक टेस्ट क्रेडिट दिखते हैं और यहाँ पे आपका वॉलेट बैलेंस आपको देखने को मिलता है, जो कि आपको सब्सक्रिप्शन के बाद देखने को मिलेगा, ठीक है। अब यहाँ पे एक बटन दिख रही है आपको गो अनलिमिटेड, एक्चुअली अनलिमिटेड का साइन बना हुआ है यहाँ पे, तो गो अनलिमिटेड करके आप इसको क्लिक करोगे ना तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है डिफरेंट डिफरेंट ब्रोकर्स और डिफरेंट डिफरेंट प्लान्स।
आप यहाँ पे पर ब्रोकर अपना प्लान चूज कर सकते हो। जैसे यहाँ पे आपको select plan for Alice Blue देखने को मिल रहा है क्योंकि हमने एलिस ब्लू ऐड कर रखा है। यहाँ पे मैंने सिर्फ तीन प्लान रखे हैं, सिर्फ तीन प्लान मतलब एक लिमिटेड प्लान है, एक अनलिमिटेड प्लान है और एक फ्री प्लान है। फ्री प्लान आपको मतलब ऑटोमेटिकली मिलता है जब आप लॉगिन करके यहाँ पे आते हो। फ्री प्लान में क्या है, आपको 50 बैक टेस्ट क्रेडिट्स मिलते हैं, 10 स्ट्रेटजी का क्रिएशन मिलता है, डिप्लॉयमेंट जीरो है यहाँ पे, और पोर्टफोलियो बैक टेस्टिंग आपको नहीं मिलती। पोर्टफोलियो मतलब आपको नहीं देखने को मिलेगी, आप नॉर्मल बैक टेस्टिंग कर सकते हो, पोर्टफोलियो नहीं कर पाओगे आप। स्ट्रेटजी टेम्पलेट्स आपको बेसिक और एचएनआई दोनों मिलेंगे। जैसे कि आप देख सकते हो स्ट्रेटजी जो टेम्पलेट्स हैं वो सारे के सारे एक जगह पे भी कंबाइंड है। मैं इनको डिवाइड कर दूंगा बेसिक और एचएनआईज में। बेसिक का मतलब ये होगा जो आप अगर 20 लाख के नीचे का आपका कैपिटल है तो आप उनको आराम से यूज कर पाओगे। एच एन आईज में हम ऐसा रखेंगे कि कैपिटल आपका बड़ा है और आप कम रिटर्न्स में भी खुश हो, तो उनको मैं एच एन आईज में डालने का ट्राई करूंगा और वो strategies आपको वहां पे मिलेंगी। ये डिफरेंशिएशन है। रिपोर्टिंग कंसोल मतलब आपका क्या अभी तक का परफॉर्मेंस रहा, कैसा क्या रहा, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिलती हैं और वो तीनों में अवेलेबल है। अब जैसे यहाँ पे आपको प्लान चुनना है, जैसे मैं आपको बताऊँ तो ये जो अनलिमिटेड प्लान है ना, उसको लिमिटेड प्लान से बहुत ही अलग बनाया गया है। लिमिटेड प्लान में आपके पास जो जो चीज़ें एक तरीके से यहाँ पे 5 लाइव डिप्लॉयमेंट है, यहाँ पे आपको 20 मिल जाएंगी। यहाँ पे स्ट्रेटजी क्रिएशन 20 है, यहाँ पे आपको 50 मिल जाएगा। मतलब इन दोनों के बीच में कोई कंपैरिजन नहीं है। तो अगर आप मंथली बेसिस पे जाते हो, मंथली पे सिंपली, और मंथली बेसिस पे आप देखोगे ये अनलिमिटेड प्लान आपको 82 रुपीज़ पर डे पे पड़ रहा है। मतलब ओवरऑल देखा जाए अगर तो ये ओवरऑल आपको 2499 का पड़ेगा, ठीक है। पर अगर आप लिमिटेड प्लान की देखो, लिमिटेड प्लान आपको पड़ेगा 1499। तो मैं आपको सिंपली बताऊं कि अगर आप एक ऐसे बंदे हो जो फोर्टीन नाइन्टी नाइन देना चाहते हो और आपको सिर्फ 4 से 5 स्ट्रेटजी डिप्लॉय करनी है, उससे ज़्यादा आपको कोई काम नहीं है, तो आप ये पैक चुन सकते हो, ये बेहतर है, इसमें आपको सारा कुछ मिल जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट अनलिमिटेड प्लान में सिंपल अच्छी बात यह है कि यहाँ पे ना सिर्फ आपको 1000 रुपये ऊपर देने पे पर मंथ आपको कोई आपके ऊपर रिस्ट्रिक्शन नहीं बचते। आप बहुत सारी बैक टेस्टिंग, बहुत सारी स्ट्रेटजी क्रिएशन और डिप्लॉयमेंट, क्या होता है कि इन सब में ना कई बार आपको प्लेटफॉर्म टेस्टिंग के लिए डिफरेंट डिफरेंट एक एक लॉट से आप चीज़ों की टेस्टिंग कर रहे हो, तो ऐसा ना हो कि टेस्टिंग करने में ही आप सारी चीज़ें यहाँ पे एंड कर दो और आप उस मंथ का यूज ना कर पाओ। अनलिमिटेड में ये होगा कि आप चाहो तो 10 चीज़ों की टेस्टिंग भी एक साथ कर सकते हो, पेपर में डिप्लॉय कर सकते हो, 2 लाइव में डिप्लॉय कर सकते हो, क्योंकि काउंट तो सेम ही है। तो सिमिलरली अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो अगर प्राइस वाइज देखा जाए तो यहाँ पे आपको अनलिमिटेड प्लान में हमेशा फ़ायदा ज़्यादा रहेगा। और जैसे जैसे आप मंथली, क्वार्टरली और ईयरली में जाओगे, आपके प्लान का पर डे का जो प्राइस है वो लो होता चला जाएगा। क्लियर है? अभी आगे चल के यहाँ पे फ्री प्लान पे ना एक प्लान ऐड होने वाला है जहाँ पे आपको अनलिमिटेड प्लान ईयरली वाला यहाँ पे फ्री में मिलेगा। उसकी एलिजिबिलिटी मैं यहाँ पे रखूंगा, उसको आपको यहाँ से एक्टिवेट करना पड़ेगा। उसको एक्टिवेट करने के प्रीरिक्विजिट्स होंगे, आपको वो चीज़ें आगे जब इसमें वो फीचर आएगा तब आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। बट अभी ये है और ये मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है, ठीक है। अब मैं एक डैशबोर्ड पे चलता हूँ जो बेसिकली मेरा है, जो मैं यूज करता हूँ, उसमें आपको दिखाता हूँ कि अगर सब कुछ रनिंग में रहा तो वो कैसा दिखता है, ठीक है। तो ये हम गए, ओके, ये देखो, ये एक रनिंग डैशबोर्ड है। रनिंग डैशबोर्ड में क्या होता है कि आपको बारह बज गए, ऑब्वियसली सब रीसेट हो गए। रनिंग डैशबोर्ड में आपको यहाँ पे आपकी strategies दिखती हैं जो लाइव में डिप्लॉयड हैं, लाइव में आपका प्रॉफिट लॉस क्या चल रहा है, यहाँ पे टोटल प्रॉफिट दिखता है, यहाँ पे सारी strategies दिखती हैं। रिपोर्ट सेक्शन में भी अगर आप जाओगे और गेट रिपोर्ट करोगे तो आपको डिफरेंट डिफरेंट सारी रिपोर्ट्स यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी, कैसे क्या चल रहा है कैसे नहीं चल रहा है। एंड strategies में यहाँ पे देखोगे तो मेरे पास डिप्लॉयड strategies में ये देखो, एक ब्रोकर यहाँ है zerodha, उसकी डेल्टा न्यूट्रल और गोल्डन क्रॉसओवर, ये गोल्डन क्रॉसओवर अभी नहीं चलानी है मंडे से, डिलीट, ठीक है। ये गोल्डन क्रॉसओवर है, यहाँ पे एलिस ब्लू भी आपको देखने को मिल रहा है, यहाँ पे आपको अपस्टॉक भी देखने को मिल रहा है कि सब में कितनी क्या strategies हैं और इनका जो ओवरऑल सब कुछ पीएनएल है वो सब कुछ एडअप होके आपको यहाँ डैशबोर्ड में देखने को मिलता है और आप यहाँ पे पर ब्रोकर अपनी चीजें यहाँ पे सारी एक्सेस कर सकते हो। अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको डेली मॉर्निंग में आके क्या करना होता है। जब भी आप इस प्लेटफॉर्म पे आए, आपने लॉगिन कर लिया, आपके पास एक सब्सक्रिप्शन है, आपने स्ट्रेटजी डिप्लॉय कर दी अपने ब्रोकर पे, ब्रोकर ऐड कर रखा है, डेली मॉर्निंग में आके आपको यहाँ पे ये टर्मिनल कनेक्ट करना है। जैसे कि मैंने एलिस ब्लू पे क्लिक किया और मैंने यहाँ पे टर्मिनल ऑन का बटन दबाया, ये सीधे यहाँ पे एलिस ब्लू के प्लेटफॉर्म पे जाएगा। आपको यहाँ पे अपनी यूजर आईडी डाल के, पासवर्ड डाल के, जैसे भी लॉगिन होता है, टीओटीपी डाल के, जैसे भी आपको लॉगिन करना है। और ये लॉगिन वापस से जाके क्या है, रिवर्स करके इसी प्लेटफॉर्म पे आ जाएगा और ये टर्मिनल यहाँ पे ऑन हो जाएगा, ग्रीन हो जाएगा। फिर उसके बाद आपको ये ट्रेड इंजन यहाँ पे ऑन कर देना है। ये स्टार्ट बटन पूछेगा और ट्रेड इंजन ऑन करते ही ये दोनों बटन यहाँ पे ग्रीन हो जाएंगे। अब जैसे ये ग्रीन होंगी आपका काम खत्म फॉर the day. जो भी आपने डिप्लॉयमेंट कर ली होंगी वो आज रन करेंगे और उनकी trading चलती रहेगी। सारा आपको कच्चा चिट्ठा कहाँ दिखेगा, इस जगह पे दिखेगा। जैसे ये देखो दिखा है एलिस में गोल्डन क्रॉसओवर, यहाँ पे आपको पोजिशंस दिखेंगी और यहाँ पे आपको ओवरऑल समरी दिखेगी कैसा क्या चल रहा है। ठीक है, ये सारी चीजें हो गई, आपने डिप्लॉय कर रखा है। बाकी अगर मैं कुछ नोट पॉइंट्स बताता हूँ, जैसे आपको ना मिड डे में कोई डिप्लॉयमेंट करनी है तो आपको ट्रेड इंजन ऑफ करना पड़ता है। Trade engine is just like a कमान। आप तीर कमान में देखो, तीर लोड करके फिर चल गया, अब क्या है ना, वापस से लोड करना पड़ेगा। जब वापस से लोड करना पड़ेगा तो जो बाकी चल रही है ना, अगर आप ट्रेड इंजन ऑफ करोगे तो बेसिकली एल्गो प्लेटफॉर्म ने उसका हाथ छोड़ दिया है जो ब्रोकर पे चीजें चल रही हैं। तो इसीलिए ट्रेड इंजन को मिड में ऑफ ऑन ऑफ ऑन नहीं करना है आपको। जब भी नए डिप्लॉयमेंट्स की बात आए तो try to do it next day, from next day, मतलब जब भी चार बजे आप अपनी डिप्लॉयमेंट्स वापस से सारी रेडी कर लो और अगले दिन जब ट्रेड इंजन आप ऑन करोगे तो सारी चीजें बराबर से चल रही होंगी। ठीक है, अब लास्ट चीज मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ डिप्लॉय पेज के अंदर क्या क्या है। देखो डिप्लॉय पेज के अंदर क्या है ना, आपको यहाँ पे ब्रोकर चूज करने को मिलेगा एंड यहाँ पे ना कुछ तीन पॉइंट्स हैं, max profit, max loss per quantity. ठीक है, आपको अपनी मल्टीप्लायर के हिसाब से मैक्स लॉस और मैक्स प्रॉफिट को यहाँ पे रेशियो में कन्वर्ट कर लेना है। इसको ओपन क्यों रखा है मैंने, क्योंकि कई लोग इसमें ना टेस्टिंग टेस्टिंग खेलते रहते हैं। तो जो strategies मैंने डाल रखी है स्टडी टेम्पलेट में, वहां पे तो आपको लिख के आएगा कि इसका इतना है। ठीक है, बट आप अगर दस लॉट कर रहे हो तो ऑब्वियसली उसमें एक जीरो बढ़ा दो। तो वो चीजें आपको यहाँ पे करनी है डिप्लॉय करते वक्त, जिससे आप अपनी चीजों को मैनुअली कंट्रोल कर सको यहाँ से, क्योंकि जो चीज़ें मैंने बनाई है क्या पता उसमें कोई बंदा कुछ चेंज करके उसको ट्वीक करके और बेहतर बनाना चाहता हो, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे ओपन है, किसी चीज़ की रिस्ट्रिक्शन नहीं है, आप सारा कुछ कर सकते हो। अब इसमें जो आने वाले फीचर्स है ना वो बहुत ही मैं बेहतर करने वाला हूँ, क्योंकि क्रिएट स्ट्रेटजी में जो प्राइस एक्शन आएगा ना, तो उस प्राइस एक्शन में मैं ऐसी ऐसी चीज़ें ऐड करने का ट्राई कर रहा हूँ जो अभी तक आपको देखने को नहीं मिला है। और price action time based indicator based का जो कंबाइंड वर्जन है वो भी हम ट्राई करेंगे कि उसको कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो धीरे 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 चीज़ों में फीचर्स ऐड होते रहेंगे, पर अभी तक का पूरा का पूरा डिटेल्ड जो मैं यहाँ पे आपको डेमो बताना चाह रहा था वो इतना था। डेली क्या करना है आपको, सिर्फ ये दो चीज़ें ऑन करनी है एंड डिप्लॉयमेंट सारी इन चीज़ों को करने के पहले कर लेनी है एंड जो टर्मिनल है वो ट्रेड इंजन के पहले ऑन करना है। ये बहुत ही बेसिक चीज़ें जो आपको डेली करनी है और इस काम में सिर्फ एक मिनट लगेगा, ठीक है। अब मुझे लगता है इसके अलावा क्या बचा, I don't know, ठीक है। तो इसके अलावा अभी मुझे लगता है कुछ भी डिटेल्ड वर्जन बनाने की नीड नहीं। हाँ, छोटे-छोटे वीडियोज में जरूर बनाऊंगा, जैसे कि आपको zerodha कैसे ऐड करना है, ब्रोकर एलिस ब्लू एस कैसे ऐड करना है, आईएफएल कैसे ऐड करना है, ये छोटे-छोटे हैं, ये आपको शॉर्ट्स या रील के फॉर्मेट में आपको मिलते रहेंगे और आप वहां से एक्सेस कर सकते हो। ये जो वीडियो है मैं इसको हाउ इट वर्क्स में डाल दूंगा, जिससे आपको बार-बार देखने को मिल जाए और उसकी बटन यहाँ कहीं हो जाएगी। अगला इसमें दो से तीन दिन के बाद मैं यहाँ पे आ, हैविंग एनी इशू का बटन डालने वाला हूँ, जिससे आपको पूरा का पूरा सपोर्ट सिस्टम मिल सके लाइव में, वो भी लाइव चैट के साथ, जिससे क्या होगा आपको किसी भी टाइम कोई प्रॉब्लम आ रही है तो वो उन चीज़ों का सोल्यूशन भी आपको मिल सके, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो अभी यहाँ पे हैं और रेडी हैं और चलने के लिए तैयार हैं। बाकी वही है, आप सबका सपोर्ट चाहिए होगा। मैंने ट्राई किया है अपनी साइड से कि कितना क्या मैं आपको चीज़ें आसान बना सकता हूँ, बट आप सबके सपोर्ट के बिना चीज़ें बड़ी नहीं बन सकती। मैं पाँच सालों से यहाँ हूँ, मैं जानता हूँ इन चीज़ों को कैसे चीज़ों में ट्रस्ट बिल्ड करना पड़ता है। तो आप सब ट्राई करो, अच्छा लगे तो रिकमेंड करना, बढ़ावा देना, ठीक है। चलिए, बाय बाय, थैंक यू.